मेरे प्यारे असम वासियों, बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। सबसे पहले मैं उन वीर शहीदों को नमन करता हूं जिन्होंने राष्ट्र की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए अपने प्राणों का न्योछावर किया। साथ ही इस अवसर पर हमारे वीर सैनिकों को सलाम करता हूं जिन्होंने प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपनी जान की परवाह किए बिना नागरिकों को सुरक्षा प्रदान की है। प्रिय मित्रों, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने अपने संविधान को अंगीकृत करते हुए ये सुनिश्चित किया था कि हम अपने भारत को एक संप्रभुता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में प्रतिष्ठित करेंगे। 1950 में इसी दिन हमारा संविधान लागू हुआ। लगभग सात दशकों की इस यात्रा में हमने अनेक उतार चढ़ाव देखे हैं। बदलती हवाओं के साथ हमने रुख में परिवर्तन करना सीखा है। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। हमारे संविधान ने नागरिकों के अधिकारों और कर्तव्यों को सुनिश्चित करते हुए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता और अवसर की समता के साथ साथ सांप्रदायिक सद्भाव पर बल दिया है। प्रिय मित्रों, भारत को स्वतंत्र बनाने में हमारे पूर्वजों के कठोर संघर्ष और मजबूत इरादों के आगे हम सब सदैव नतमस्तक रहेंगे। आज गणतंत्र दिवस पर संविधान के निर्माता और पूर्वजों को मैं सादर नमन करता हूं, जिन्होंने भारतवर्ष में गणतंत्र को प्रतिष्ठापित किया और हमें अपने सपनों को पूरा करने का अवसर प्रदान किया। इस मौके पर मैं असम के वीर शहीद मणिराम देवान, पीली फूकन, कुशल कुंवर, कनकलता बरुआ और मुकुंद काकोती जैसे सैकड़ों शहीदों के पराक्रम और बलिदान के लिए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। मित्रों, सच्चे अर्थों में भारत के सर्वांगीण विकास का अर्थ देश के हर क्षेत्र का समान विकास होता है। अगर देश का सबसे खूबसूरत हिस्सा हमारे पूर्वोत्तर को छोड़ दिया जाता है तो भारत का विकास अधूरा माना जाएगा। यही कारण है कि वर्तमान केंद्र और राज्य सरकार के सामूहिक प्रयास से पूर्वोत्तर के विकास को अधिक प्राथमिकता दी गई है। असम समेत पूर्वोत्तर के विकास के लिए कई महत्वाकांक्षी योजनाओं को लागू किया गया है। भारत सरकार ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के साथ भारत का संबंध मजबूत कर पूर्वोत्तर के आर्थिक विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। मेरे मित्रों, असम एक कृषि प्रधान राज्य है, इसलिए राज्य के विकास में कृषि क्षेत्र की भी भूमिका महत्वपूर्ण है। उन्नत कृषि और किसानों को आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध कराना सरकार की प्राथमिकता रही है। इसके अलावा असम के औद्योगिक विकास के क्षेत्र में भी सरकार सतत ध्यान दे रही है। आइए हम सब मिलकर असम को खासकर कृषि, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, पर्यटन, ढांचागत विकास के क्षेत्र में उत्कृष्ट और श्रेष्ठ बनाने का काम करें। यह हम सुनिश्चित करें कि समाज के हर वर्ग के लोगों तक सरकारी सभी योजनाओं का लाभ पहुंचे। राज्य में हर काम पूरी पारदर्शिता के साथ हो, क्योंकि एक उन्नत समाज से ही राज्य सुदृढ़ और सुरक्षित रहता है। वर्तमान में विज्ञान और प्रौद्योगिकी ने विकास के मार्ग को और अधिक गति दी है। ऐसे दौर में हमारे समक्ष जल संकट और प्रदूषण की चुनौतियां भी हैं। इससे उबरने के लिए जल संरक्षण, वृक्षारोपण एवं सौर ऊर्जा का अधिकाधिक प्रयोग पर बल देना होगा। मेरे मित्रों, अब हम 21वीं सदी के तीसरे दशक में प्रवेश कर चुके हैं। ये आत्मनिर्भर भारत के निर्माण और हमारी नई पीढ़ी के उदय का दशक होने जा रहा है। इस शताब्दी में जन्मे युवा राष्ट्रीय विचार प्रवाह में बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी निभा रहे हैं। समय बीतने के साथ साथ हमारे स्वतंत्रता संग्राम के प्रत्यक्ष साक्षी रहे लोग हमसे धीरे धीरे बिछड़ते जा रहे हैं, लेकिन हमारे स्वतंत्रता संग्राम की आस्थाएं निरंतर विद्यमान रहेंगी। टेक्नोलॉजी में हुई प्रगति के कारण आज के युवाओं को व्यापक जानकारी उपलब्ध है और उनमें आत्मविश्वास भी अधिक है। हमारी अगली पीढ़ी की देश के आधारभूत मूल्यों में गहरी आस्था है। हमारे युवाओं के लिए राष्ट्र सदैव सर्वोपरि रहता है। आइए हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा दिखाए रास्ते पर चलने का प्रयत्न करें। हम अपने व्यक्तिगत हितों को त्याग कर सामूहिक कल्याण की चिंता करें। महापुरुष श्री महंत शंकर देव और अजान पीर के महान संदेशों को जन जन तक पहुंचाने का प्रयास करें। मित्रों, कोरोना महामारी ने पूरे विश्व को चुनौती दी है। इस महामारी के खिलाफ पूरा देश आज भी पूरी सख्ती के साथ लड़ रहा है। दूसरी ओर देशवासियों के लिए ये खुशी की बात है कि इसी महीने से कोरोना उन्मूलन हेतु देश में वैक्सीन लगाने का काम शुरू हो चुका है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सभी के सहयोग और समर्थन से हमारे राज्य और राष्ट्र की प्रगति संभव है। आइए राज्य के समग्र विकास में हम सब अपना हाथ बटाएं। मैं एक बार फिर आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई देता हूं और आप सबके सुखद भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद।